So hello everyone, welcome to our YouTube channel Mystical Tech. So जैसा कि आप सभी को पता ही होती कि Asus TUF A15 सबसे ज़्यादा पॉपुलर laptop होती इंडिया में 2020 में, क्योंकि यही एकमात्र ऐसा laptop था जो कि Ryzen की 4000 सीरीज़ के साथ सबसे पहले इंडिया में आया था और सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। बाकी जितनी भी सीरीज़ Ryzen 4000 सीरीज़ के साथ आए थे वो इतने पॉपुलर नहीं हुए या फिर बहुत ज़्यादा डिले कर दिया उन्होंने लॉन्च होने में, जैसे कि Acer Nitro 5 और Lenovo Legion 5 आए, बहुत ज़्यादा ही लेट हो गया, लाइक एकदम ईयर एंड में वो Ryzen की 4000 सीरीज़ के साथ आए। लेकिन यही एकमात्र ऐसी सीरीज़ थी जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुई और सबसे ज़्यादा बिकी भी, और इतनी ज़्यादा बिकी कि लोगों को मिली ही नहीं, आउट ऑफ स्टॉक ही रहती थी मोस्ट ऑफ द टाइम. और Asus TUF A15 के सारे ही वेरिएंट्स की अनबॉक्सिंग तो मैंने भी की है, तो मुझे पता है ये लैपटॉप्स कितने ज़्यादा स्पेशल हैं और कितने ज़्यादा पॉपुलर हैं इंडिया में। तो ये तो बात रही Asus TUF A15 की और 2020 की, लेकिन अब हम 2021 में एंटर कर चुके हैं और Asus भी फुल्ली प्रिपेयर हो चुका है 2021 के लिए। तो इस साल हमें Asus की तरफ से Asus TUF A17 देखने के लिए मिलेगा। लास्ट ईयर भी हमें देखने के लिए मिला था, लेकिन ये वाला जो वेरिएंट होने वाला है ये एकदम फुल्ली प्रिपेयर है, एकदम लेटेस्ट स्पेसिफिकेशंस के साथ ये laptop आएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो यार, एक मिलियन करने हैं 2021 में। तो अगर सबसे पहले बात की जाए Asus TUF A17 की स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो जैसे कि मैंने आपको बोला ये एकदम लेटेस्ट होने वाला है। तो इसमें हमें देखने के लिए मिलेगा Ryzen की 5000 सीरीज़ के मोबाइल cpu's, जो कि laptop cpu's भी आप उन्हें बोल सकते हैं। और लास्ट ईयर की तरह ही हमें यहाँ पे काफ़ी सारे वेरिएंट्स देखने के लिए मिलेंगे। सबको अच्छे से पकड़ लिया है Asus TUF A17 ने, किसी को भी छोड़ा नहीं है। Ryzen 9, Ryzen 7 and Ryzen 5 तीनों ही cpu's हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे इस सीरीज में। तो ये तो बात होती cpu's की, लेकिन सबको पता है असली माल मसाला तो GPU में होती। तो यहाँ पे हमें Nvidia की तरफ से 3000 सीरीज के लेटेस्ट ग्राफिक कार्ड्स देखने के लिए मिलेंगे। Ryzen की 5000 सीरीज और Nvidia के 3000 सीरीज के ग्राफिक कार्ड, मतलब ये जो लैपटॉप्स होने वाले हैं ये तबाही होने वाली हैं पूरी तरीके से। तो जैसा कि हम सभी को पता ही है कि जो Nvidia की 3000 सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड हैं उनमें हमें काफ़ी ज़्यादा मेजर अपग्रेड्स देखने के लिए मिले हैं in comparison to 2000 series graphic card. तो यहाँ पे जो 3080 ग्राफिक कार्ड होने वाला है वो आपको आराम से 4K या 8K पे गेमिंग करवा देगा। और इतना ही नहीं, इसमें हमें सिक्सटीन जी बी की वी रैम भी देखने के लिए मिलेगी। बट यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो ये है कि क्या laptop में भी हमें सिक्सटीन जी बी की वी रैम देखने के लिए मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो ये अभी भी एक क्वेश्चन है, इसके बारे में कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं आया है कि हमें एट जी बी की वी रैम देखने के लिए मिलेगी या सिक्सटीन जी बी की वी रैम देखने के लिए मिलेगी। अगर सिक्सटीन जी बी की वी रैम हमें देखने के लिए मिली तो, तो पूरी तरीके से तबाही होने वाली है, लेकिन अगर एट जी बी की भी देखने के लिए मिली तो वो भी मोर देन इनफ होगा।
बाकी आप कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको कितने जीबी की वी रैम चाहिए आर टी एक्स 3080 में। मैं कांटेक्ट करने की कोशिश करूंगा एनवीडिया से कि वो इतने ही जीबी की वी रैम लगाएं। तो ये तो बात रही Asus TUF A17 के बारे में, जो कि 17 इंचेस वाला मॉडल होगा। लेकिन अगर बात की जाए Asus TUF A15 के बारे में या फिर 15 इंचेस वाले मॉडल के बारे में, तो उससे रिलेटेड अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी लीक निकल कर नहीं आई है। और जितने भी laptop जो कि Ryzen 5000 सीरीज़ के साथ या फिर आर टी एक्स 3080 के साथ लॉन्च होंगे, उनमें सारे ही 17 इंचेस वाले मॉडल ही अभी तक सामने निकल कर आए हैं। तो जहां तक है आप कह सकते हैं कि जो 2021 होने वाला है उसमें हमें 17 इंचेस वाले काफ़ी सारे laptop देखने के लिए मिलेंगे, या हो सकता है 17 इंचेस वाले ही laptop देखने के लिए मिले, क्योंकि अभी तक Ryzen 5000 की सीरीज़ के हमें मोबाइल प्रोसेसर्स देखने के लिए नहीं मिले हैं और ना ही आर टी एक्स 3080 सीरीज़ के मोबाइल जी पी यूज़ देखने के लिए मिले हैं। तो कुछ भी कहना बहुत मुश्किल होगा कि हमें 17 इंचेस वाले मॉडल ज़्यादा देखने के लिए मिलेंगे और 15 इंचेस वाले मॉडल कम देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पे एक बात और की जो Ryzen की 5000 सीरीज़ के मोबाइल cpu's होने वाले हैं और Nvidia की आर टी एक्स 3000 सीरीज़ के मोबाइल जी पी यूज़ होने वाले हैं, उनका इम्प्लीमेंटेशन अभी तक लैपटॉप्स में देखा नहीं गया है कि कैसे इम्प्लीमेंट किए हैं आखिर उन्होंने, और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल सीपीयू और जीपीयू होने वाले हैं ये। तो यहाँ पे इसीलिए काफ़ी ज़्यादा लीक्स जो निकल कर आ रही हैं वो सारे 17 इंचेस वाले मॉडल के लिए ही निकल कर आ रही हैं। हो सकता है जो उनका साइज़ है वो थोड़ा सा बड़ा हो कि जो 15 इंचेस वाले मॉडल हैं उसमें अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, या फिर कंपनीज काफ़ी जल्दी अपने 5000 सीरीज़ के और 3000 सीरीज़ के जी पी यूज़ के साथ लैपटॉप्स लॉन्च करना चाह रही हो, इसीलिए वो ज़्यादा वेट नहीं कर रहे हैं और 17 इंचेस वाले मॉडल पहले लॉन्च कर रहे हैं इंस्टीड ऑफ लॉन्चिंग 15। तो ये तो बात होती Asus TUF A17 के बारे में, लेकिन अगर बात की जाती Asus TUF A17 के Ryzen 5000 सीरीज़ और Nvidia के 3000 सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड के बारे में, तो Ryzen 5000 सीरीज़ तो बहुत ज़्यादा पावरफुल होने वाली है, लेकिन Ryzen की जो 4000 सीरीज़ थी वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी और वो बहुत ज़्यादा हीट भी प्रोड्यूस करती थी, और Asus TUF A15 के थर्मल्स उसको हैंडल नहीं कर पाए थे और 90 और 95 डिग्री सेल्सियस तक जो टेम्परेचर था वो चले जाता था। तो ये तो Ryzen की 5000 सीरीज़ होने वाली है और ये तो और ज़्यादा पावरफुल होने वाली है और और ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगी। तो यहाँ पे जो टेम्परेचर होगा उसे वो लोग कैसे एडजस्ट करेंगे, उसे वो लोग कैसे हैंडल करेंगे, वो यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है। तो ये तो बात होती सिर्फ Ryzen की 5000 सीरीज़ के मोबाइल सीपीयू के बारे में, लेकिन इसके साथ साथ Nvidia के 3000 सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड भी होने वाले हैं। जो 3080 ग्राफिक कार्ड होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने वाला है इन कंपैरिजन टू आर टी एक्स 2060। तो यहाँ पे जो हीट है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होगी, तो इतनी हीट प्रोड्यूस होगी तो laptop रखेंगे कहाँ पे? बर्फ की चिल्ली के ऊपर रखना पड़ेगा। तो ये जो लैपटॉप्स होने वाले हैं ये लिटरली काफ़ी ज़्यादा हॉट होने वाले हैं, इतने ज़्यादा हॉट होने वाले हैं कि अमेंडा सनी और मेरे बगल वाली जो सोनाली रहती है उसको भी पीछे छोड़ दें। तो यहाँ पे देखने वाली बात होगी अमेंडा सैनी और मेरे घर के बगल में जो सोनाली रहती है उसे नहीं, इन लैपटॉप्स को कि इनके जो टेम्परेचर्स हैं वो उसे कैसे एडजस्ट करते हैं, उसे कैसे हैंडल करते हैं और इसके जो थर्मल्स होने वाले हैं वो कैसे वर्क करेंगे। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है। तो यहाँ पे एक और प्रॉब्लम जो सामने निकल कर आएगी वो ये निकल कर आएगी कि जो RTX 3080 है वो 4K और 8K पे गेमिंग कराने के लिए कैपेबल है, लेकिन जो लैपटॉप्स का डिस्प्ले है वो सिर्फ 1080p तक को ही सपोर्ट करता है। जो मोस्ट ऑफ द लैपटॉप्स हैं उनका जो डिस्प्ले है वो सिर्फ 1080p तक को ही सपोर्ट करता है। इवन जो Asus TUF A15 भी है वो सिर्फ 1080p तक के डिस्प्ले को ही सपोर्ट करता है। तो अगर हमारे पास एक ऐसा ग्राफिक कार्ड है जो कि 4K पे गेमिंग करा सकता है और जो स्क्रीन डिस्प्ले है वो सिर्फ 1080p तक का ही है, then it makes no sense. At least हमें 2K या फिर 4K का सपोर्ट भी मिलना चाहिए डिस्प्ले में, अदर देन दैट उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है कि क्या हमें जो डिस्प्ले है वो 2K या 4K का मिलने वाला है जो कि 2K या 4K तक को सपोर्ट करेगा। 4K तो बहुत दूर की बात है, लेकिन एटलीस्ट 2K तक को सपोर्ट करे, और एल्स हमें एक डेडिकेटेड मॉनिटर यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर बात की जाए Asus TUF A17 की स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पे जो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी है इस laptop की वो लास्ट ईयर वाले वेरिएंट की तरह सेम ही होने वाली है। मेरा नहीं ख्याल यहाँ पे हमें कोई मेजर अपग्रेड्स या कोई चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें देखने के लिए मिलेगी वो होनी चाहिए 100% एस आर जी बी, क्योंकि जो लास्ट टाइम जो लैपटॉप्स लॉन्च हुए थे उसमें हमें सिर्फ 67% एस आर जी बी देखने के लिए मिली थी। और अगर 2K डिस्प्ले होगा तो उसके साथ साथ 100% एस आर जी बी भी होनी चाहिए। आई I mean mean, अगर RTX 3080 जैसा ग्राफिक कार्ड है और उसमें हमें 100% एस आर जी बी देखने के लिए नहीं मिली तो फिर क्या ही फ़ायदा RTX 3080 का। और यहाँ पे बात की जाए बाकी चीज़ों के बारे में तो इस laptop में हमें वाईफाई 6 का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा, ब्लूटूथ वर्जन 5.1 देखने के लिए मिल जाएगा और RJ45 जैक देखने के लिए मिल जाएगी और बाकी सारे ही पोर्ट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे क्या हमें एक चार्जर देखने के लिए मिलेगा। सो आई थिंक चार्जर तो हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा ही मिलेगा। मेरा नहीं ख्याल ये लोग एप्पल वालों की तरह करने वाले हैं। आई होप सो चार्जर देखने के लिए मिले। तो अगर अब बात की जाए इस laptop की प्राइसिंग के बारे में और इस laptop की लॉन्च डेट के बारे में, तो ये जो laptop है क्वार्टर वन ऑफ 2021 से लेके क्वार्टर टू ऑफ 2021 के बीच में लॉन्च हो सकता है। आई थिंक क्वार्टर वन में मुश्किल है कि ये लॉन्च हो, बट क्वार्टर टू तक ये laptop ज़रूर लॉन्च हो जाएगा। अगर क्वार्टर वन तक लॉन्च हुआ तो आप इसे अपना गिफ्ट समझ सकते हैं, और अगर क्वार्टर टू तक लॉन्च हुआ तो वो तो होना ही था।
तो यहाँ पे अगर बात की जाए इस laptop की प्राइसिंग के बारे में, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस laptop में हमें Ryzen 5000 series का प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा, वो भी काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और इतना ही नहीं, इसमें हमें 3080 ग्राफिक कार्ड भी देखने के लिए मिलेगा, जो कि सबसे ज़्यादा पावरफुल ग्राफिक कार्ड है फ़िलहाल इस टाइम पे। तो इसकी जो प्राइसिंग होगी वो भी कुछ ऐसी ही होगी जो हमने आज तक नहीं देखी होगी या जो सबसे ज़्यादा लेटेस्ट होगी। तो अगर बात की जाए इसकी प्राइसिंग में, तो इसकी जो प्राइसिंग होगी वो होगी
सात करोड़।
तो जैसे कि आप सभी प्राइसिंग सुन के झूम उठे होंगे, मैं भी झूम उठा था, I know. But यहाँ पे अगर बात की जाए इसकी प्राइसिंग के बारे में, तो इसकी जो प्राइसिंग होगी वो होगी 1.20 लाख से 1.50 लाख के बीच में। I know जो प्राइसिंग है वो थोड़ी ज़्यादा है, बट यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि यहाँ पे कॉस्ट कटिंग करने का कोई ऑप्शन ही नहीं है। I know मुझे तो नहीं दिख रहा है पर्सनली बताऊं तो, बाकी कंपनीज कैसे देखती हैं वो बात अलग है, क्योंकि यहाँ पे अगर हमारे पास टू के डिस्प्ले नहीं होगा then it makes no sense. लेकिन अगर यहाँ पे हमारे पास अच्छे थर्मल्स नहीं होंगे तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो कॉस्ट कटिंग मुझे दिख नहीं रही है कि कैसे करेगी कंपनीज, बाकी वो करेगी तो वो बात तो है, क्योंकि अगर प्रॉफिट नहीं मिला तो काय की बिजनेस, काय का laptop. बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope that आप सभी को वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ठोको लाइक, और अगर यहाँ तक आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना, क्योंकि ऐसी ही कमाल की वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे। और जल्दी से जल्दी से थाउजेंड करा दो, फिर उसके बाद सीधा वन मिलियन भी कंप्लीट करने हैं। बाकी मैं आया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।